बुधवार को world cup के सेमीफाइनल में भारत और न्यूजीलैंड के बीच वार है और भारत अगर चाहता है तीसरी बार चैंपियन बनना तो उसे इस मुकाबले को सबसे पहले जीतना होगा, तभी जाकर फाइनल का टिकट मिलेगा। लेकिन भारत की राह में न्यूजीलैंड ने कुछ कांटे बिछा रखे हैं, या यूं कह लें कि न्यूजीलैंड के कुछ खिलाड़ी हैं जो भारत की राह में कांटे बोने को तैयार हैं। तो अगर भारत को फाइनल का टिकट चाहिए तो ये जरूरी होगा कि जो खिलाड़ी रास्ते में कांटे बिछा रहे हैं उन्हें उनके इरादे में सफल ना होने दे। तो कौन है वो पांच खिलाड़ी जिन्हें भारतीय टीम को सेमीफाइनल मुकाबले में सफल नहीं होने देना है, आज बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज 22SCOPE और मैं हूं राकेश रंजन। भारत और न्यूजीलैंड के बीच विश्व कप का सेमीफाइनल मुकाबला बुधवार को है और इस मुकाबले में भारतीय टीम जीत से कम कुछ भी नहीं चाहेगी, और खास करके तब जबकि पिछली बार 2019 के सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड ने भारतीय सपने को तोड़ दिया था। तो वो बदला भी लेना है, और अगर आपको बदला लेना है न्यूजीलैंड से तो जो न्यूजीलैंड के कुछ प्रमुख खिलाड़ी हैं उन्हें बेहतर प्रदर्शन करने से रोकना होगा। तो कौन-कौन से प्रमुख खिलाड़ी हैं जो भारत की राह में कांटे बो सकते हैं? तो जो सबसे पहला नाम है वो जो है वो भारतीय मूल के ही खिलाड़ी हैं, न्यूजीलैंड के लिए खेलते हैं और वो हैं rachin ravindra. rachin ravindra इस विश्व कप में कमाल का प्रदर्शन कर रहे हैं और आपको बता दूं कि उन्होंने अब तक 565 रन बनाए हैं और जो इस विश्व कप में जिन बैटरों की हम बात करते हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा रन बनाए हैं, तो rachin ravindra जो हैं वो तीसरे नंबर पर हैं और आपको जो है उनका विकेट जल्दी चाहिए होगा क्योंकि वो कॉनवे के साथ पारी की शुरुआत करेंगे। उनका स्ट्राइक रेट भी आप देखें तो 108.44 का है, मतलब वो तेजी से रन बनाना जानते हैं। तो उनकी जो पारियां होती हैं वो इंपैक्ट पारियां होती हैं जिनका की मैच पर असर पड़ता है। इसके अलावा वो गेंदबाजी भी कर लेते हैं, लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं और इस विश्व कप में अब तक 5 विकेट ले चुके हैं और उनका जो इकोनॉमी है वो 6 से कम है। तो जो ये बताता है कि एक पार्ट टाइम बॉलर के तौर पर जो कि पांचवें बॉलर की जगह भरने की कोशिश करता है, उसके लिए ये इकोनॉमी जो है वो आप कह सकते हैं कि स्वीकार्य है, बेहतर है।
तो भारत की राह में जो पहले खिलाड़ी हैं न्यूजीलैंड के जो कांटा बो सकते हैं वो हैं भारतीय मूल के rachin ravindra, और इनके खिलाफ भारतीय टीम को बेहतर रणनीति के साथ सामने आना होगा और इनका विकेट जो है वो जल्दी निकालना होगा। न्यूजीलैंड के तरकश में जो दूसरा तीर है जो भारत को अक्सर जो है वो चुभन का एहसास कराता है, वो कोई और नहीं न्यूजीलैंड के कप्तान विलियमसन है। विलियमसन के बारे में आपको इतना बता दूं कि वो दुनिया के श्रेष्ठ बल्लेबाजों में एक हैं और टॉप के 3-4 बैटर्स में उनकी गिनती होती है। हालांकि इस विश्व कप में वो ज्यादातर मैच नहीं खेल सके क्योंकि वो चोटिल रहे, लेकिन जो मैचेस उन्होंने खेले, 3 ही मैच खेले, लेकिन आप अंदाजा लगाइए कि वो किस तरह के खिलाड़ी हैं कि इन चोटों के बावजूद जब वो मैदान पर उतरे तो जो उनका औसत है वो 94 का है। उन्होंने जो है 3 मैचों में एक सौ सतासी रन बनाए हैं। इसके अलावा अगर हम भारत के खिलाफ उनके प्रदर्शन की बात करें तो विलियमसन ने भारत के खिलाफ 28 मैच खेले हैं और 1078 रन बनाए हैं और उनका औसत भारत के खिलाफ तैंतालीस दशमलव एक दो का है। और विलियमसन वो खिलाड़ी हैं जो विकेट पर टिक कर खेलना पसंद करते हैं। इस विश्व कप में हमने देखा है कि भारतीय बॉलर जल्दी जल्दी विकेट निकालना चाहते हैं, तो अगर विलियमसन ने एक छोर जो है संभाल ली तो भारत के लिए मुश्किलें बढ़ जाएंगी, क्योंकि यहां के शुरुआती 10-15 ओवर में गेंदबाजों के लिए मदद होगी वानखेड़े पे, तो वहां पर आपको विलियमसन का विकेट चाहिए होगा, क्योंकि अगर ये 15 ओवर विलियमसन ने निकाल दिए तो फिर आगे के ओवरों में चूंकि मुंबई जो है वो बैटिंग पैराडाइज है, तो फिर भारत के लिए मुश्किलें बढ़ जाएंगी। तो एक बड़ा जो अवरोध आप कह सकते हैं भारत के फाइनल तक के सफर के बीच में है, वो जो है न्यूजीलैंड के कप्तान kane williamson है। वो एक कप्तान के रूप में भी बेहतर हैं और 2019 में जब न्यूजीलैंड ने विश्व कप का फाइनल खेला था और सेमीफाइनल में भारतीय टीम को पराजित किया था, तब भी कप्तान kane williamson ही थे। तो दूसरे खिलाड़ी जिनका विकेट भारत को जल्दी चाहिए होगा वो हैं kane williamson. अब हम तीसरे खिलाड़ी की बात कर लेते हैं, और चूंकि जैसा मैंने थोड़ी देर पहले आपको कहा कि वानखेड़े में शुरुआती ओवरों में गेंदबाजों को मदद मिलती है, तेज गेंदबाजों को, क्योंकि वहां स्विंग होता है, तो ऐसे में trent bolt जो हैं वो भारत के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं, और खास करके इसलिए भी क्योंकि वो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर हैं और उनकी गेंदें स्विंग करके अंदर आती हैं, और हम सभी जानते हैं कि rohit sharma को इस तरह की गेंदें पास्ट में परेशान करती रही हैं।
और हम ये भी जानते हैं कि इस विश्व कप में भारत की सफलता में rohit sharma का हाथ बहुत बड़ा है, क्योंकि शुरुआती ओवरों में वो जो एक काउंटर अटैक करते हैं वो टीम को बिल्कुल ऊपर लेकर चले आते हैं। तो ऐसे में न्यूजीलैंड की टीम को तलाश होगा कि वो rohit sharma का विकेट लें। तो rohit sharma का प्रयास ये होना चाहिए कि trent bolt को विकेट न मिले। और यह हमने देखा कि जब धर्मशाला में मैच हुआ और trent bolt उतने प्रभावी नहीं हुए तो भारत ने जो है रन आसानी से चेज कर लिए थे। तो इसलिए यह जरूरी है कि trent bolt को आपको चलने नहीं देना होगा। trent bolt ने इस विश्व कप में 9 मैचों में 13 विकेट लिए हैं और उनका इकोनॉमी 5.16 का है। और ऐसे भी भारत के खिलाफ अगर हम बात करें तो trent bolt ने जो है वो 14 मैचों में 25 विकेट लिए हैं। तो उन्हें भारत के खिलाफ गेंदबाजी करना पसंद है और रोहित को अक्रॉस द फॉर्मेट 30 मैचों में वो 8 बार आउट कर चुके हैं। इसलिए trent bolt को बेहतर प्रदर्शन करने से रोकने की जरूरत है और उसके लिए भी योजना होनी चाहिए। चौथे खिलाड़ी जो कि भारत के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं और भारत के फाइनल तक के सफर के बीच एक बड़ा अवरोध है, वो है Mitchell Santner. Left arm orthodox spinner, और भारत को लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर को खेलने में परेशानी होती है। virat kohli को खास करके लेफ्ट आर्म स्पिनर हमेशा परेशान करते हैं और इसलिए सेंटनर को भारतीय टीम को बहुत संभल कर खेलने की जरूरत है। सेंटनर ने रोहित को भी कई बार आउट किया है और इन सारी चीजों को देखते हुए सेंटनर पर खास ध्यान देना होगा इंडियन बैटर्स को, और आपको उन्हें विकेट नहीं देना होगा, भले ही आप उनके 10 ओवरों में कम रन ही बनाएं, जैसा कि आपने धर्मशाला में भी किया था। और धर्मशाला में जो है भारतीय टीम ने सेंटनर को उतने विकेट नहीं निकालने दिए। सेंटनर ने जो है, अ, 37 रन पर एक विकेट लिया था धर्मशाला में। तो आप रन भले कम बनाएं, उन्हें विकेट ना दें। तो चौथे खतरनाक खिलाड़ी जिन्हें बेहतर प्रदर्शन करने से आपको रोकना है वो सेंटनर हैं। और पांचवें खिलाड़ी जिनका कि जिक्र मैं करूंगा, हालांकि ये नाम चुनने में मुझे परेशानी हुई कि मैं कॉनवे को चुनूं, मिचेल को चुनूं या फिर इसके अलावा सऊदी हैं उनको चुनूं, लेकिन मैंने जो है कॉनवे को वो पांचवां खिलाड़ी माना है जो भारतीय टीम के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। और इसके पीछे वजह यह है कि अगर हम इस विश्व कप को देखें तो जो टॉप ऑर्डर के खिलाड़ी हैं अगर वो परफॉर्म कर जाते हैं तो जो सामने वाली टीम है उसके लिए मुश्किलें बढ़ जाती हैं। तो अगर हम कॉनवे की बात करें तो कॉनवे जो है वो खतरनाक खिलाड़ी जो है वो भारत के लिए साबित हो सकते हैं। कॉनवे ने इस विश्व कप में अब तक तीन रन बनाए हैं और उनका भी जो स्ट्राइक रेट है 100 से ज्यादा का है और वो पारी की शुरुआत करते हैं। तो अगर वो और rachin ravindra की जोड़ी अच्छे स्कोर कर जाती है और शुरुआत अच्छी दिला देती है तो फिर भारत के लिए मुश्किलें हो जाएंगी, क्योंकि इस विश्व कप में अगर भारत जीत रहा है तो उसकी एक बड़ी वजह यह रही है कि भारत ने शुरुआती ओवरों में ही विपक्षी टीम के विकेट जो है वो गुच्छों में निकाले हैं। तो यहां पर कॉनवे उस मामले में महत्वपूर्ण हो जाते हैं। हालांकि भारत के खिलाफ जो धर्मशाला में उन्होंने मुकाबला खेला था वहां वो खाता भी नहीं खोल सके थे और मैच का परिणाम आपको पता है, भारत ने वो मुकाबला जीत लिया था। इसलिए कॉनवे एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं और उनको बेहतर प्रदर्शन करने से रोकने की जरूरत है। तो ये हैं वो पांच खिलाड़ी जो भारत के लिए खतरा बन सकते हैं। rachin ravindra, kane williamson जो कि न्यूजीलैंड टीम के कप्तान हैं, इसके अलावा trent bolt, फिर मिचेल सेंटनर और फिर कॉनवे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो टीम सऊदी आपके लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। भारत के खिलाफ उनका भी प्रदर्शन बेहतर रहा है, उन्होंने 24 मैचों में 35 विकेट लिए हैं भारत के खिलाफ। मिचेल की बात कर, बात करते हैं जिन्होंने धर्मशाला में भारत के खिलाफ 130 रनों की शानदार पारी खेली थी, तो वो एक खतरनाक खिलाड़ी हैं भारत के लिए। इसके अलावा फिलिप्स या चैपमैन भी भारत के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं।